मंसूर खान जो फ्रॉड बारह कंपनी में पैसा लिया चार हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए सीबीआई की चार्जशीट के तहत, उस अंदाज में ईडी के ऊपर एक पिटीशन फाइल किया, सीबीआई के भी किया, दोनों में बेल ले लिया। तो बेल लेने में ये लोगों को मौका नहीं दिया अपील करने के लिए भी, ये दोनों लोग अपील नहीं किए। तो इसलिए मैं ये दोनों चीज़ों को अपील करते हुए Supreme Court में गया, मेरे को एस एल पी नंबर दिया गया, मेरे साथ दूसरे विक्टिम्स भी हैं। तो ये पूछा गया मैं, इसमें यह है जितने डॉक्यूमेंट दिया, झूठे डॉक्यूमेंट दिया, सीएमओ का सिर्फ ओपिनियन दिया, जिसके पास मेडिकल का constitute of committee director committee होना चाहिए स्टेट की, वो कमेटी को कंस्टिट्यूट करने नहीं दिया, उसकी चालाकी से करना चाहिए था। ये बात जो है मैं Supreme Court के सामने रखा हूँ। मैं बोला हूँ कि भाई सीएमओ जो दिया है झूठा ओपिनियन, झूठा डॉक्यूमेंट इन्हें बोल के किया, फिर भी इन्हें सीएमओ भी दिया है, इसको पूरा अटैक नहीं, हंड्रेड परसेंट इसका ब्लॉकेज नहीं, स्पाइनल का पूरा पीछे हड्डी टूटा नहीं है, यही दिया है। इसको ट्विस्ट करके जो रिकॉर्ड्स बनाए गए तो वो रिकॉर्ड्स उसके गलत हैं, किसके, अपना मंसूर खान आ, वो आईएमए के, तो ये गलत है करके हमें गया लास्ट वीक, मेरा number SLP number Supreme Court में दिए गए। तो ये पूछा हूँ मैं, जब तक ये बाहर रहता है उन्हें उन्हें पूरे केसेस को वजह कर लेगा, बाहर आ जाएगा, तो बाहर होना नहीं चाहिए, इसका बेल कैंसिल होना चाहिए। ये बेल कैंसलेशन के लिए कोई को दूसरा सीबीआई और अपना ईडी, स्टेट गवर्नमेंट कोई अपील नहीं किए हैं। तो इसमें फ़ायदा ये लेगा मंसूर खान, फ़ायदा लेगा। ये 300 करोड़ का ऑर्डर जो हुआ है अभी, वो भी पैसा नहीं देगा, उसके ऊपर अभी 20 केस लगाएगा। तो इस अंदाज पे इसको जेल में ही रखेंगे तो पूरा पैसा लोगों को आएगा। तो जेल में रखने के 100 परसेंट चांसेस हैं। इसको जो छोड़ा गया 100 परसेंट उन्हें गलत पेपर, गलत वादा करके, गलत डॉक्यूमेंट साबित करके, जिस जगह पे हेल्थ ग्राउंड में बोलता जाए, बोला गया है, हेल्थ ग्राउंड को मेडिकल एक्सपर्ट कमेटी बना कंस्टिट्यूट नहीं किए गई, वो करना चाहिए। पीएमएल में बेल का रेस्ट्रिक्शन है, ये रेस्ट्रिक्शन में वन करोड़ के अबव रहा तो बहुत कानून आते हैं, ये कानून को भी उल्लंघन करके कानून से निकला है करके इसको अरेस्ट करवाने, री अरेस्ट करवाने, री बेल इसका कैंसलेशन ऑफ बेल कराने जो मैं Supreme Court में दिया हूँ। नौ जुलाई के बाद कोर्ट में सुनाई होगी, इसका अरेस्ट या कैंसलेशन ऑफ बेल के ऊपर डिटेल में सुनाया जाएगा। अब सुनाई लेंगे, सुनाई होके मेरी उम्मीद है इसको फिर भी री अरेस्ट कर लेंगे, कैंसलेशन होगा, बेल कैंसलेशन जो ईडी के ऊपर, सीबीआई के ऊपर है, दोनों भी मर्ज करके करना करवाने की कोशिश है मेरी। ये कोशिश इसलिए है, जब तक उन्हें जेल में नहीं रहेगा, इसके ऊपर पूरे तरफ से ED, SFIO, CBI ये तमाम मिलके, चाहे KPID, पूरे मिलके इसको इंक्वायरी ना करें, कस्टडी में नहीं रहेगा, ये एक पैसा नहीं देगा। ये मेरा ऑब्जेक्टिव है, यही ऑब्जेक्ट। जब गलत किया PMLA में, उन्हें मरेगा जिएगा किसी की जिम्मेदारी नहीं है। कानून में इन्हें साबित करना है, इन्हें इसको बाहर का इलाज चाहिए क्या सरकारी इलाज चाहिए। सरकार में जब निमैन, जयदेव और तमाम है, विक्टोरिया, बोरिंग, तमाम हॉस्पिटल्स हैं, तो उधर का इलाज देने का सरकार की जिम्मेदारी होगी, सरकार ज़रूर देगी उसको। मगर ये बहुत कंफ्यूज करके वो पैसों के, ये पाँच हज़ार करोड़ के पैसों के बलबूते के ऊपर उन्हें निकला है, तो पचास करोड़ नहीं, पाँच करोड़ भी लोगों को नहीं देने की वो मुहिम लेके निकला है, उन्हें किसी को पैसा नहीं देगा। तो इसलिए इसकी बेल कैंसिल होना चाहिए, कैंसिल होएगी यानी कैंसिलेशन ऑफ बेल होगी। और दूसरी बात आके जेल में रहेगा, जेल में पूरी चार हज़ार पाँच सौ करोड़ के ऊपर इंक्वायरी होगी, अभी सिर्फ तीन सौ करोड़ के ऊपर हुई है, इसलिए चार्जशीट कंप्लीट नहीं हुई है, चार्जशीट कंप्लीट हुई है करके बोल के वो आया है। तो इसलिए हमें हमारी पिटीशन मंजूर होगी high supreme court of India में, ये जेल को जाना चाहिए। जब तक जेल को नहीं जाएगा, जब तक उसकी ज़िंदगी जेल के अंदर नहीं रखेगा ये सलाखों के, ये एक पैसा नहीं देगा, ये जो दिया है ये पैसा लेगा। तो इसलिए बहुत जल्दी से जल्दी इसकी bail cancellation Supreme Court of India में सुनाई देगी, उसको इंसाफ ये लोगों को देगी, मेरे पिटीशन के ऊपर भी देगी, मुझे पूरी पूरी हंड्रेड परसेंट उम्मीद है।